तो गाइस बीच में एक चीज बहुत ही ट्रेंड में था या फिर ट्रेंडिंग उसका टॉपिक चल रहा था, वो था गाइस, मैं आपको हिंट देता हूं, वो है डैश की खुदाई। अब आपको अगर याद आ रहा हो क्या चीज था तो मेरे को कमेंट में बताइएगा पहले अभी ही, और जिनको नहीं पता उनको बता दूं। तो गाइज jcb ki khudai, ये चीज बहुत ट्रेंड कर रहा था बीच में, बहुत ट्रेंडिंग में था। जहां पे देखो jcb की खुदाई हो रहा है तो लोग खड़े होकर देख रहे हैं, और ये चीज यूट्यूब और रील वगैरह में तो भर गया था, तो ये चीज बहुत ट्रेंड में था। तो आज हम बात करेंगे उसी jcb के बारे में, उसका एक मॉडल जिसका नाम है J C B three D X backhoe loader के बारे में। बैक हो लोडर के बारे में कोई नहीं जानता, लेकिन jcb बोलोगे तुरंत एक बंदा समझ जाएगा कि हाँ ये वो वो गाड़ी के बारे में बात कर रहा है, वो पागल हाथी की तरह सूंड हिलाता रहता है, जो भी है। तो गाइस ये एक्चुअली एक heavy equipment vehicle है, कोई भी एस यू वी, कोई भी एम पी वी, कोई भी एम यू वी नहीं है, ये heavy equipment vehicles में आता है। जो jcb है उसका फुल फॉर्म बता दूं, जो jcb का फुल फॉर्म है गाइस जोसेफ सिरिल बैमफोर्ड। ये जो ये जो जोसेफ सिरिल बैमफोर्ड है ये इसी कंपनी के फाउंडर का नाम है जिन्होंने इस गाड़ी को इन्वेंट किया था, तो उन्हीं का नाम से इस गाड़ी पे गाड़ी पे पड़ गया, इसका नाम था JCB, short form Joseph Cyril Bamford का। तो गाइस ये जो गाड़ी है J C B three D X backhoe loader, इसका प्राइस स्टार्ट होता है ex showroom sixteen lakh rupees से, और इसका टॉप एंड वेरिएंट का प्राइस आता है up to twenty nine lakh rupees ex showroom तक। इसमें गाइस आपको पांच वेरिएंट्स देखने को मिल जाता है गाड़ी में। सबसे पहला है टू डी एक्स, दूसरा है three D X eco excellence, उसके बाद है three D X extra eco excellence, चौथा है three D X super eco excellence और पांचवा है four D X eco excellence. अगर ये मैं बताऊं कि eco excellence क्या चीज है तो वो एक्चुअली थोड़ा सा इंजन के बारे में है, इंजन रिफाइंड है और एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, वही eco excellence का मतलब है। थोड़ा सा एनवायरनमेंट के लिए सही है, ज्यादा पोल्यूशन नहीं करेगा और पोल्यूशन नॉर्म्स के अंडर में रहता है। तो तो गाइस इसमें आपको एक ही डीजल इंजन का ऑप्शन मिलता है, कोई भी पेट्रोल का सीन नहीं है, क्योंकि heavy equipment vehicle है, ज्यादा इसको टॉर्क वगैरह ज्यादा चाहिए तो इसमें इसलिए डीजल का यूज ज्यादा होता है, पेट्रोल का कोई सीन नहीं होता हेवी व्हीकल में, बिल्कुल भी नहीं, ट्रक व्रक में तो होता ही नहीं और इसमें तो होगा ही नहीं फिर भी। तो डीजल इंजन जो इसमें आपको मिलता है वो मिलता है एक चार हज़ार आठ सौ सीसी का inline four cylinder J C B four four eight naturally aspirated water cooled eco max diesel engine. इतना बड़ा इंजन का सिस्टम और नाम था। तो गाइस मोटा मोटी बताऊं तो इसमें एक चार हज़ार आठ सौ सीसी का इंजन लगा हुआ है, नियर अबाउट पांच हज़ार सीसी का इंजन लगा हुआ है, चार पॉइंट आठ लीटर्स का या फिर नियर अबाउट फाइव लीटर्स का। और इसमें ये जो इंजन है डीजल इंजन, हाँ डीजल इंजन लगा हुआ है, ऑफ कोर्स पेट्रोल तो है ही नहीं। इस ये जो इंजन है गाइस ये क्लेम्ड ये पावर प्रोड्यूस करेगा छिहत्तर हॉर्स पावर का, और जो टॉर्क प्रोड्यूस करेगा वो होगा तीन सौ पाँच न्यूटन मीटर्स का। डीजल इंजन वैसे ही ज्यादा टॉर्क प्रोड्यूस करता है। कंपनी क्लेम करता है इस ये गाड़ी आपको माइलेज दे देगा बहुत ही ज्यादा, वो है दो किलोमीटर पर लीटर।
<laughs> समझ रहे हो, दो किलोमीटर पर लीटर तक का एवरेज कंपनी क्लेम करते गाड़ी दे देगा। और इसमें आपको एक सौ अट्ठाईस लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। ऑब्वियसली काम करने वाली मशीन है, काम करने वाली गाड़ी है, तो इसमें फ्यूल टैंक जो है वो बहुत ही बड़ा चाहिए, नॉर्मल गाड़ी तो है नहीं। तो इसमें जो इसका टॉप स्पीड रखा गया है वो बहुत ही ज्यादा इसका टॉप स्पीड है, मतलब आप मान के चलो कि एक सौ चालीस किलोमीटर नहीं है, चालीस किलोमीटर पर आवर का इसका स्पीड है, टॉप स्पीड चालीस किलोमीटर पर आवर का इसका टॉप स्पीड है। और इसमें आपको इसलिए कम गियर बॉक्स देखने, कम साइज के गियर बॉक्स जो की है, फोर स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन इसमें देखने को मिल जाता है। तो यही सब चीजें था इसके इंजन के बारे में, यही सब चीजें था, आ, मतलब ये पावर और टॉर्क वगैरह और स्पीड वगैरह यही सब था। बाकी गाड़ी जो है एकदम मतलब आपको पता ही है, मेरे को बताने की जरूरत नहीं jcb कैसी गाड़ी है। जैसे मैंने आपको बताया बैक हो लोडर किसी को पता नहीं होगा। एक्चुअली बैक हो लोडर का एक मतलब है, सामने उसका एक बकेट होता है जो लोड लोडर वगैरह, और पीछे जो है उसका बैक हो होता है जहां पे वो ऐसे खुदाई वगैरह करता है जिससे, तो इसलिए इसको बैक हो लोडर कहा जाता है। लेकिन बैक हो लोडर से कोई इसको जानता नहीं है। आप किसी को जाके बोलोगे भाई एक बैक हो लोडर के बारे में जानता है, वो नहीं जानता, वो बोलेगा भाई क्या बात कर रहा है, कहीं कहीं बाहर से पड़ गया है क्या, किस बारे में बात कर रहा है। लेकिन उसको तुरंत बोलोगे भाई jcb के बारे में जानता है, तो वो तो भाई चार हाथ पांव ऊपर करके बोलेगा हाँ भाई मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, मुझे पता है। तो यही सीन रहता है jcb का। तो गाइस कैसा लगा आपको jcb three D x के बारे में जान के मेरे को कमेंट में जरूर बताइएगा। आगे कोई और अच्छा हैवी व्हीकल के बारे में वीडियो अगर आपको चाहिए तो मेरे को कमेंट में जरूर बताइएगा, उसमें भी बना देंगे, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। तो गाइस इसी के साथ मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें। हाँ, वीडियो पसंद है तो लाइक जरूर कीजिएगा, नहीं पसंद है डिसलाइक कीजिए। जुड़े रहिए, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं सब्सक्राइब करके देखते हैं, थोड़ा सब्सक्राइब कर दो अच्छा लगेगा। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, सुरक्षित रहें, सेफ ड्राइव करें, अपना और अपने परिवार का ध्यान रखें। Bye bye.